आप सभी को रादे रादे कार्तिक मास के कृष्ण पक्षकी एकाच्छी को रमाईकाच्छी के नाम से जाना जाता है इसे काच्छी का नाम माता महालक्ष्मी के रमा सुरूप पर रखा गया है रमा eकाश्ची के दिन भगवान श्रीहरी विष्णु की पूजा के साथ ही साथ माता महलक्ष्मी की भी पूजा की जाती है इस दिन व्रत लखने और कत्था सुन्ने मात्र से ही मनिश्य के सभी पाप नस्थ हो जाती है और घर में धन और वैबव की विद्धी होती है एक बार धरमराद युदिस्टर जी ने भगवान श्री कृषिन जी से कहा कि हे केशव कार्तिक तुष्ण एकाच्छी का क्या नाम है इसकी विधी क्या है इसके करने से क्या फल मिलता है सो आप विस्तार पूर्वक कहिए तब भगवान श्री कृषिन बोले कि कार्तिक तुष्ण पक्ष की एकाच्छी का नाम रमा है यह बड़े-बड़े पापों का नाश करने वाली है इसका मातमें और कथा मैं तुम से कहता हूँ इसकी एक पुर्रानिक कथा प्रजलित है ध्यान पूर्वक सुनो प्राचीन काल में मुच्छकुंद नाम का एक राजा था उसकी इंदर के साथ मितरता थी और साथ ही साथ यम, कुबेर, वरुन और विबीशन भी उसके मितर थे यह राजा बड़ा ही धर्मात्मा था और विश्णु भक्त और न्याय के साथ राज्य करता था उस राजा की एक कन्या थी जिसका नाम चंदर भागा था उस कन्या का बिवा चंदरसेन के पुतर शोबन के साथ हुआ एक समय वह शोबन अपने ससुरा लाया हुआ था उन्ही दिनों जल्द ही पुन्यदाई रमाई काशी भी आने वाली थी जब वैवरत के दिन समीप आने लगे तो चंदरभागा के मन में अतियंत चित्ता हुई कि मेरे पती अतियंत दुर्बल है और मेरे पिता की आग्या अतिय कठोर दश्मी को राजा ने ढोल बजवा कर सारे राजे में ये घोशना करवा दी कि एकाच्षी को भोजन नहीं करना चाहिए डोल की गोशना सुनते ही शोबन को अतियंत चिनता हुई और अपनी पत्नी से कहा कि हे प्रिये अब क्या करना चाहिए मैं किस प्रकार भी भूख सहन नहीं कर सकूँगा ऐसा उपाए बताओ कि जिससे मेरे प्राण बच सकी अन्यथा मेरे प्राण अवश्य चले जाएंगी चंदरभागा कहने लगी कि हे स्वामी मेरे पिता के राज्य में एकाच्षी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता हाथी, घोडा, उट, बिली, गों, आदी सभी अन, जल, ग्रहन नहीं कर सकते फिर मनुष्य तो कहना ही क्या यदि आप बोजन करना चाहते हैं तो किसी अन्य दूसरे स्थान पर चले जाएं क्योंकि यदि आप यहीं रहना चाहते हैं तो आपको अवश्य व्रत करना पड़ेगा ऐसा सुनकर शोबन कहने लगा कि हे प्रिये, मैं अवश्य ही व्रत करूँगा जो भाग्य में होगा, वह देखा जाएगा इस प्रकार से विचार कर शोबन ने व्रत रख लिया और वह भूख वेप्यास से अतियंत पीडित होने लगा जब सूर्य नरायन भगवान अस्त हो गई और रातरी को जागरण का समय आया तो वैश्नवो को अतियंत हर्ष देने वाला था परन्तु शोबन के लिए वह जागरण की रात अतियंत दुखदाई हुई प्रातेकाल होते ही शोबन के प्राण निकल गए तब राजा ने सुगंदित काष्ट से उसका धास संसकार करवाया परन्तु चंदरभागा ने अपनी पिता की आग्या से अपने शरीर को बस में नहीं किया और शोबन की अंतियस्टी किरिया के बाद अपने पिता के घर में ही रहने लगी रामा इकाष्टी के प्रभाव से शोबन को मंदराचल परवत पर धन धान्य से युक्त और शत्रों से रहिद एक सुंदर देवपुर प्राप्त हुआ एक समय मुझकुंद नगर में रहने वाले एक सोम शर्मा नामक पंडित तिर्थ यात्रा करते हुए गुमते गुमते उधर जा निकले और उन्होंने शोबन को पैचान कर कहा कि यह तो राजा का जमाई शोबन है उसके निकट गए शोबन भी उन्हें पैचान कर अपने आसन से उठकर उनके पास आया और प्रणाम करके नी ससुराल की कुशलता के बारे में पूछा तब ब्रामन ने कहा कि राजा मुझकुंद और आपकी पतनी कुशलता से हैं नगर में भी सब प्रकार से कुशल है परन्तु हे राजन हमें आश्चर्य हो रहा है आप अपना व्रतांत कहिए कि ऐसा सुन्दर नगर जो कि ना कभी देखा ना सुना आपको कैसे प्राप्त हुआ तब शोबन बोले कि कार्तिक मास की रमाई काश्ची का व्रत करने से मुझे यह नगर प्राप्त हुआ परन्तु यह अस्थिर है यह स्थिर हो जाए ऐसा कोई उपाय कीजी ब्रामन कहने लगी कि हे राजन यह स्थिर क्यों नहीं और क्या इसकिस स्थिती से यह स्थिर हो सकत आप बताई फिर मैं अवश्य मेव यह उपाय करूँगा मेरी इस बात को आप मिठ्या ना समझी शोबन ने कहा कि मैंने इस वरत को श्रद्धा रही थोकर किया यह सब कुछ और स्थिर इस वज़े से हैं यह दिया राजा मुझकुंद की कर्ण्या चंदर भागा को यह सब वर चंदर भागा से सब वरतांत कह सुनाया ब्रामन के वचन सुनकर चंदर भागा को बड़ी प्रसंता हुई और ब्रामन से कहने लगी कि हे ब्रामन देव था यह सब बाते आप सच कह रही है न या कोई स्वपन है तब ब्रामन देव कहने लगी कि हे पुत्री मैंने मारे प्र काजे स्थिर नहीं है जिस प्रकार वैं स्थिर हो सके ऐसा कोई उपाई बताईए चंदर भागा कहने लगी कि हे विप्र तुम मुझे वहां ले चलो मुझे पती देव के दर्शन की तिर्व लालसा है मैं अपने किये हुए पुन्ये से उस नगर को स्थिर बना दूंगी आप ऐसा कारे कीजिए जिससे उनका हमारा सयोग हो क्योंकि वियोगियों को मिलाना पुन्ये का कारे है सोम शर्मा यह बात सुनकर चंदर भागा को लेकर मंदराचल परवत के समीब वामन देव की आश्रम पर गए वामन देव से सारी बात कहकर वेद मंत्रों के साथ उच्चारन सी चंदर भागा को अभिशेक कर दिया तब रिशी के मंत्र के प्रभाव और एकाच्ची के व्रत सी चंदर भागा का शरीर दिव्वे हो गया और वे दिव्वे गती को प्राप्त हो गई इसके बाद बड़ी प्रसंता के साथ अपने प्रती के निकट गई अपनी प्रिये पतनी के आते देख शोबन अतिप्रसन हुआ और उसे बुलाकर अपनी बाई तरफ बिठा लिया चंदरभागा कहने लगी कि हे प्राणात आप मेरे पुन्ने को ग्रहन कीजिए अपने पिता के घर जब मैं आट वरश की थी तब से विधी पूर्वक एकाशी के वरत को शद्धा पूर्वक करती आ रही हूं इस पुन्ने के प्रताप से आपको यह नगर स्थिर हो जाएगा तथा समस्त कर्मों से युक्त होकर पढले के अंत तक यह स्थिर रहेगा इस प्रकार चंदरभागा ने दिव्वे आभूशनों और वस्तरों से शुशजित होकर अपने पती के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी हे राजन यह मैंने रमा इकाशी का महत्मे और पुडानिक कथा तुमसे कही जो मनुश्य इस व्रत को करते हैं उनके ब्रह्म अत्यादी समस्थ पाप नस्ट हो जाते हैं कृशन पक्ष और शुकल पक्ष दोनों की काशियां समान हैं इनमे कोई धेद भाव नहीं दोनों समान फल देती हैं जो मनुश्य इस महत्मे को पढ़ते अत्वा सुनते हैं वे समस्थ पापों से छूट कर विश्णु लोग को प्राप्त होते हैं बोली ब्रिंदावन बिहारी लाले की जन